प्रतिक प्रतिक स्ट्रोक्स मदे आशा प्रकार ची नजाकत होती एक कॉपी बुक स्ट्याइल ने खेल ले ले ते शर्व शटकार होती त्याच्या नंतर आपन बगितलो उता एक तुफान फलंदाजी के लिए ती पिंट्या पाटिली आने अन त्याच्यास पावलावर पावल टाकून प्रकाश हालेकानाचा तो एक जोरदार शटकार त्याच्या नंतर विक्रम थले आला आनि त्याने आपने जबरदस्त तीन चार शटकारां चा जोरावर सामना संपूर्ण अपने आप लिया संगा चा बाजुने जुकावला स्रावया इलेवर वर्सोली संगा चा बाजुने आने अत्ता चा मैच मदे बग इतला नाज ये शीद चा बैट मदून आले लेके नजाकत भरे श्ट्रोक्स आपस्टम चा स्क्वेर कट लगावले होती ते डायरेक्ट सीमा रेशिये चा बाहर जाउन थास्तिरा होले होती कववर बॉंडरी चे डोक्या ओरून तयाने तबल लगातार तीन शेटकार ठोकले होती आने लगोपाट चे पाच चेंडुन वर पाच शेटकार मारोन आपला संगा साथी ज्विजया साथी एक बर्गवा साशी कामगिरी के लिए होती यह उन चल तो या समोर्च सामने कडे दोनी संग पहला परेतिल सामने जिंकून अपला दूसर्या फिरित करिश्मा गाटवने साथी कि वा नौक आउट फिरी मदे पोचने साथी सज्य जाले लिया है ते हैलो ह अपन सामना बक्तों सालू सामना एड़ोकेट असवाट जिपाटिल पुरस्कूत राइगट डाइनामाइज पेजारी तन्चा अपोजिट संगा है बोसले वारियर थेरूंडा दोनी संगाने आतीशे चांगली कामगिरी करत पहले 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 मदिल आपले सामने जिंक ले अदसना परतम पलेंदाजी करता थे चांगली शुरुवात केली अधेज स्मातरली संगने परतु नंतर मातरता थे चांगली कमबैक केले अनि पलेंदाजी करतास्ताना अतीश है चांगल प्रकरे तया पावन धावा होतेया तैश सुद्धा के लिए होतेया त्याआज प्रमाने राइगट डाइनामाइज पेजार थाज प्रमाने बोशले वोरियर संगाने सुधा अतिसे सांगली ख्यार आपली पलंद और गोलंद जीमदे शांगली कामगीरी करता आपली संगाला सुधा दूसर्य फेरी परेंत नेउन पोच होलो हतो तो यावेलेला मात्र आता मैदानात उतर लेला आहे प्रणाव्त चला सलामी साथी आपन बगतो याठिकनी प्रशांत जाय नाक्वा अनि तचा साथी दार राहूल पेटनेकर लेप्ट याठिकनी आपन मैदानाद बगतो है गोलंदाजी दूरा सांबाल तो है संगा चक्करनदार स्वताशी रुविक आनि त्या मीदे त्या दोनी बाईख होते हा त्या सुद्दा आपन 邪ाण गेवन गेले होते यावर शुद्दा त्यांचा तोच निर्धार असे परांते यावेले ला त्या जांगल patent त्यावा लागना राहे आनि त्यां स्जा मोरातता पहला उबा ठाक लेला संगा तो मने जब भोसले वारियर्स थेरोंडा लेटस बिगिन लेटस प्लेए पैला चेंडू जोर कसमाननाचा प्रयतन होता पर चेंडू मेडव। चेंडू अन्य जाद चना होता पैला चेंडू चाहता मदेज गेला नंतर कुंटा इप्रकारे धाव मात्र घेतना याई दोनी फलंदाज अतिशे चांगला चेंडु हुता पईला कुंटा इप्रकारे मुट्टा स्ट्रोक्स जानर नायाची दक्षता शुरुनी बालगली होती त्याच पद्धती चा चेंडु टाकला होता उडचा चेंडु आतिशे चांगला पद्धती दोन शेत्रक्षा घंचा मदाई तन टला होते चेंडु जातो है तो बैकवर्ट पोइंट चाक्षेत्रा मदे सीमारेशा पार चावकार चेंडु मते कोंटीच खराबेश थी ओप्स्टम पिचिंग यॉर्कर लेंडिली वर्योती परंतु प्रशांद ने सुद्धा बगितला आतिशे चांगला कलपक तेने गली आणी पॉइंट यांचा दोगांचा मदे तुन बरुबर चेंडु ला कट केला आणी चेंडु स सुदे शुन्य और बात जाले नंतर अता मत्र सोताचा खाता उगडला आने आपले धावसंकेला सुरुवात केले चार धावा धावा धावफल कर लागता है अपस्टम चे काईसा बाहिर जाना रहा चेंडु पंचा धंक्सा दात कि आमचे स्कोरर गुनल देखक बालकुष अतिशे जबर्दस्त देखना शौट चिंडु जटो सीमा रेशा पार चौकार झालकुष झालकुष पुन्ना एक सुन्दर स्ट्रोक प्रशांचा अतिशे देखना स्ट्रोक्स चेंडु जटो सीमा रेशा पार चौकार पुन्ना एक सुन्दर भलंदाजी चा शट्का चेंडु जटो सीमा रेशा पार चौकार पुन्ना एक समाप्ति जाली लिए और या शट्का अतिशे जबर्दस्ता अशे प्रात्यक्षिक दाकले लिए ते प्रशांत जायना को आया ने करने या शट्का में तब तीन चौकार ठोकले एक दुहीरी दावसंके गितली लिए और धावा जमोली लिए त्या पंदरा ध धावा पंदरा धावा त्या पहले या शट्का मदे वसूल के लिए अतिशे चांगली फलंदा जी के लिले मक्षा पन मैच मदे बगितलतर त्या मैच मदे सुद्धा पहले शट्कात काईशा बर्यास धावा गेले हो त्या आणि मुटी दाव संक्या माझे 50 प्लस ची दाव संक्या उभारली होती अपोजिट संगाने याचा डायनामोईज संगा चा विरुद्धात खेलता स्थाना पर तु या वेलेला प्रशान्त जायनाकवा ची ब्याट मात्र आतिशे चांगली प्रकारे बोलता ना दिस्ते कारन ती किशोर नाइक किशोर नाइक ला कोण विश्रेल करन किशोर नाइक चाते एक शटक ते सहाचेंडू अन त्या सहाचेंडूंच्या जोरा वरच या डायनामोईज पेजारे संगाने ते एपियल सा परव पहिलाच विजे ते प्रत प्राप्त केलो तो त्या किशोर नाइक ल राहूल पेडनेकर राहूल पेडनेकर आप लाफल भलंदाजी तील ज्यादुजी क है अपलाफ बैटिंग मतला दम्खम जो कहा है तो मच्छा मैच मदे दाकवले तो ब्लब तून शटकार तेने आपले खेली मदे दाखोले ते माक्चा मैच मदे आता बक्तों अपने आठेकर दूसर्या शटकाला सुरुवात होते राइट हम ओवर दुविकेट सामारा पहिला चेंडू टपा पडले नंतर ओप्स्टम चा बाहरून आणकी बाहर जातो है पंचांचा इशार रहतो है वाइट बॉल चा एक अवांतर दावसंके तुवार दावसंके चाले लिया है सोला धावा 16 रंस चांगली सुरुवात करूंदी लिले दोनी फलंदा जानी आपले संगा साथी करन या सलामी विरानी एक शटका चेंडू या शटका तिल पहिला चेंडू वाइट बॉल धावसंके चाले लिया है शोला 16 रंस अकुट अप्याचा चेंडू चेंडू जातो सीमारेशा पार शटकार झाले शटकार झाल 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 फलंदाजी साथि तो मंजे मक्चा मैच मदे आतिशे चांगली जवर्दस्ताशिक खेली करना राहा अश्ट पहलू के लाड़ू हितेश पाटिल यह चाल किशोर नाइक आती शे वेग्वान पंदती नेश्ट आजा रनपपन बगत वेग्वान पंदती चाहा गोलंदाज अप्पा मात्र पाईले चेंडुवर आपन बगित लोग थो वाईड बल टाकला था दूसरया चेंडुवर रिवर्स आटम करनाचा पाईले चेंडुवर पहतना चेंडुवर प्याडवर अदल तो ये चेंडुवर जोरदार अपील सुद्दा केले जाता है परंदु पंसदर शोतात ही लेग्बाइच और बैट काट लेग्बाइच अरुपा मदी मिला लेली एक दाव अवांतर संक्या जाले पंच्वीस दावा 25 रंस पहला वाइड बॉल नंतर चेंडुवर शटकार नंतर दुएर दाव नंतर वाइड विकेट्स आणि आत्ता बंक तो आपन एक लेग्बाइच पंच्वीस दावा दूसरे शटक चांगल चालुआ है और चांगली सुरुवा जाले ल दूसरे शटक अध्यापही प्रगति पतावा रहे आपनावा दूसरे शटकार चांगल चेंडुवर डूसरे शटकार चांगल दूसरे शटक अपन बोगतों धाव संक्या है एक गडिबाद बंड भ्लसन याठी कानि समाप्त जारेल अड़िं खाल गाये अजी कालिक कि ती पलुंस धावा घट होर गॉर्इच युरीसे संग्नी सचाल अंपग अर्यले किा घुकर घुट लं थाल युटक है कि चालु आकर घुट फिक्समाफोकोज आणि त्याच्या केलियोती। आणि त्याच्या केलियोती। आणि त्याच्या केलियोती। अवाज नवता तो इतरच तकुटुंतरे आलेला आवाज होता नो मणुन दाउसंके सहाची वाड़ोती दाउसंके जाली तेतीस पुन्ना एक दा कुटप्याचा चेंडू जोरकस प्रहार चेंडू हवे मदे फस्तोय फटका फलंदाच बाद पहिला चेंडू वर शटकार गेले अनंतर मात्र सुरज ने आपले भात्यातील वेगला अस्तर होता ते बाहर कड़ला तेला पुन्ना वाटला होता कि हाचेंडू सुद्धा अकूट टप्याचा असेल शट-पिछ पत्तिचा चेंडू टकला होता परण्दू थोडसा एक लेक ब्रैक पत्तिचा चेंडू टकला होता अनि तो धावकुर आपलनचा अप्ले पिट्दचा चेंडू होता आणि तो मानने चा प्रहत्ना मदे मात्रत्याजा श्ट्रोक्स जो होता तो खूप वेल हावेत्रायला होता आणि शेत्रक्षक जो होता डीप मीडविकेट चा त्याने कुंटी चूक केली नहीं है आणि हितेश्ची खेली या चेंडवर संपुष्टा ताली तेटिस धावानोर दुसरी सफल्टा मिल्टेती सुरोजला आजय चाउलकर नजाकत पत्त नजाकत वन्माउं स्रीमारेशा पार चवकार चेंडू खराब नाओता परन्तु फस्ट्रोक जो होता तो देखना होता लोवर पद्धिच हा चेंडू चेंडू जोर कसमानाचा प्रायतन केला जातोग चेंडू जातोग अटिश चांगला पद्धिटीने फिल्ट चेंडू फिल्ट करतोग आणि फेक्तोग गोलंदाचे चकड़ेशा 10 संकेत एकची वाट, 10 संके जरेलेटी 28 धावा 38 runs for loss of 2 wickets 3rd over in progress 3rd year 3rd year 4th year 4th year या मदीर विजिता संग Super 8 मदे केल्टाना दिशनार आयो दिया अणे आपन बगना रहोत कि कोंटा संग या दोन संगार मदीर लगेचाच पहला पे आच्चा दिवसाथिल पहला संग होते सुपर 8 मदे खेल्णारा लेफ्ट एंड राइट एंड कॉमिनेशन नभी नाले ला फिलंदाज आजय चेवुलकर पहले चेंडुवर चावकार लगावला होता आद दूसरे चेंडुवर एक दाव के लिए थी प्रशांत जायना क्वा रिवर स्वीप आटेंड करतो है क्या बात है चेंडुव सिमारेशा पार शटकार आद दूसरे थोड़ा सा कैसा हला केला जातो है ताचे प्रत्तीक चेंडुवर जोड़कस मारनाच प्रत्तन केला चेलारू कडुद दूसरे इसा प्रतिक क्यालारू कडुदून चत्रा धावा ताचेंडुदुन मदे पुन्ना एकदा अतिशे जबार्दस्त लाजवाब क्रिकेट मदील सॉंदरिय सुपब, चाउकार! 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 पुन्ना एक जबरदस्ता स्ट्रोक चेंडु जातो डीप एक्स्ट्रा कावर रिजन मदे शित्रक्षक जो परंत फिल्ड करेल तो परंत दोनी भलंदा चांगला पत्त दिने धावा कनवर्ड करता दोन धावा पलुन पूरुन केले जातात परंतु पंचांचा इशारो देटानी वन शॉट एक शॉट धावे चा आते है अगनी पंचांगलुन इशारा आतो है एकस धाव एटानी गंडली जाहिल काउंड केली जाहिल दाव संक्या बगतोई दाव फड़कवर आतीशी चांगला प्रकरे दाव संक्या उबारनात यशेश्वी टेरल है तो भोसले वारियर्स 61 runs on the scoreboard चांगला शॉट नजाकद भरा हासुद्धा श्ट्रोक होता चेंडू गेलेला है पुन्ना तो डीप मिडवी केट चेक शेत्रा मदे एका दावे साथी आजय इचावुल कर आणि तयाचा साथिदार आतीशी जबर्दस्त बहारदार अशी पलंदाजी करतात जबर्दस्त फलंदाजी चा प्रतेक्षे करूं दाकोतात आत प्रतीवी माशी फलंदाजी दावसं के जले बासस्ट धावा शेवट्चा चेंडू या पहले इनिंग्स मदिल शेवट्चा चेंडू आनि काय फलंदाजी केली आनि काय आज फलंदाजी होते आज दिवस मात प्रणाजांचाचा आहे जावलीली मंथन डाकीन एक शेटक टाकला होता एक विकेट्स हैट्रीगेत लियो दि अस वाटाला लागला होते कि गोलंदाजांचाच दिवसासेल जावलीला कल कलपेश महात्रीडे सुद्धा हैट्रीगेवन दाकोली होती पुन्ना एक दा जोरकस मारनाचा प्रयत्ना चेंडू कार्पेट्चे सायने पुन्ना एक दा डीप मीडविकेट्चे शेत्राच जातो है थोड़ासा फ्लंबल ध्रोगा आच्चूक पलंदाच बाद वेल करे तो मंझे स्राभ्या 11 वर्सोली विरुद्ध मेजवानी होटेल गॉंदल पड़ा दोनी संगा चेंड़ानी त्याटिकनी जाइच है नानेपी के साथी आणी अथी जबर्दस्ताशे प्लंदाजी प्रत्यक्षिक्रता पन बगितल चार शटकान मदे तपल त्रेस्ष्ट धावा फटक आणी वर्सोली वार्यास थे रूंदा संगाने आती है जबर्दस्ताशी फटनदाजी केली ती न दिफिके प्रत्स्ताशी पड़ानी होटेल गॉंदल पड़ा आपक्ष्रव एलेवन वर्सोली दुने संगाचे करना त्यक्समाचे त्रॉस करून गाईचे अपन तरब तर आपना नानेफिक करून गाईची आए चाउस्ट धावां चाल लक्षेगे उन काशा प्रकार आवां चाला केला जाए राइगर डाइनाम उस पेजारी संग हे दाकून गेने सटी जानुन गेने सटी मी घेवन चलतो है एक अपला राइगर चा एक अलिबाग चा एक भारता मर्चंट सारान कडे दन्यवाद तुरिक अले ले आहे था आपन आनिफिके गवाल करून घेविया अडि हाथ कवल करणे साथी मी अडिकरी अबनेट करतो हम चैनित्र बिली जी वाड़े करें चाहसे अपना डिविक तकवर दोये एपील हेट्स और एपील अनिटेल बस्ट अफलक मेजवानी यह ओटेल लोगतर पादा अनि वर्सुली संग आपना वाद असावर सुली संग बूलते हिर अजिए को जी लेढ एक ओंटिकारी अफिर अपनेले का नहीं आप इलक नहीं आरहना रहा है जाए लिए विए और भार ना प्रदीश पर्दी आधाने टॉक्स बॉल सागिवला की बीबोलर बीबोलर बतने देल देला अरी अरे प्लिटिंग एनमाल कुछला है अपना संगा पायर ठाला कि अविट अपना संधी दिलिये एक बॉलर है तेला में संदी दिलिया है एक पाला केले मैच वायर बॉलर सब्सक्राइब अमित बस्ट प्लक दुमाला सुमेच चारिया और सुली यह संग का सवाटे बाटी का है तुम्छी यह का अपिक्षा शेल अपिकार एक प्रव टुम्छी यह था खुर्व जालोटा मला पनामीटी इसके लिए अग्ट इन नवाटे करणना पंदाश तेव आङ्टाष यह का सब्सक्राइब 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 दन्यवाद पिर से एक बार आए हुए तमाम क्रिकेट के दीवानों का मैं यासीर मर्चन तहर देल से इसतक्बाल करता हूं और आप सभी को ले चलता हूं इस शांदार मैदान पर आज की ये दूसरी रात साई करड़ा मंडल और साई महिला मंडल की जानिव से एक शांदार टूर्णामेंट कैसी होनी चाहिए टूर्णामेंट कैसी हो सकती है इसका उत्तम उधारन पेश किया है छोटन सेट ने इस मैच को जीतने के लिए निर्धारी तो चार ओवर के मैच में 64 रनों की जरूरत यानि हर ओवर में 16 रन के आउसस से रन मनाने है हर ओवर में अगर 16 रन मनाने है तो कम से कम एक से दो बड़े स्ट्रोक आपको खेलने ही होंगे दो बड़े स्ट्रोक आएंगे तो ये मैच जीता जा सकता है बगर आप सभी ने देखा था इसके पहले 83 रनों का जो बड़ा एक लंबा विशाल स्कोर खड़ा किया था उससे भी चेस किया गया तो ये 64 रनों का स्कोर भी चेस किया जा सकता है इस उमीद से ही खेलना होगा इस आत्मा विश्वास से ही बल्ले बाजी करनी होगी और सारे मिलकर अगर यहां पर अच्छी बल्ले बाजी करेंगे तो यह मैच जीता जा सकता है क्योंकि अब जो गिन बाजी करने वाले टीम है उनके सारे बल्ले बाजों ने रन यहां पर बनाये है रहुल पेढ़नेकर ने आट रन बनाए मातर तीन गिंदों का सामना किया प्रशानत जाइन अक्वा ने 26 रन अपने टीम के लिए जोड़े हितेश पाटील ने 7 रन जोड़े अजय चहुलकर ने 22 रनों का युगदान दिया है इसलिए मैं दोस्तों अक्सर कहता हूँ कि अकेले हम बूंध है मिल जाए तो सागर है अकेले हम धागा है मिल जाए तो चादर है अकेले हम कागज है मिल जाए तो किताब है अकेले हम अलफाज है और मिल जाए तो जवाब है अकेले हम पत्थर है मिल जाए तो इमारत है अकेले हम दुआ है मिल जाए तो इबादत है इस मैच को जीतना है तो हम आप सब को इकटा होकर खेलना होगा साइधारी यहाँ पे निभानी होगी अंजाम देनी होगी स्ट्राइक एंड पर पर पहले दो बल्लेबाद हम देख सकते है सौरब और सॉरच सौरब स्ट्राइक एंड पर सॉरच पार्टील सौरब मोरे मैन फ्रॉम जिराड सौरब मोरे ने भी साल काफी प्रभावीत किया है अपने बल्लेबाजी से बहुती शांदार उन्होंने बल्ले बाजी की है अपनी पहचान बनाई है अपने अपने नाम का पर्चम लहराया है जी हाँ रुपेश भाबी स्लोवर वन गें थी बिल्कुल परक नहीं पाये थे हवा में लहराती बीगें टपा खारे के बाद तोड़ी सी अंदर की तरफ एपस्पिन होकर अंदर की तरफ आई है और बलेबास पूरी तरह की से फिर से एक बार चगए रुपेश भावी के पास experience है, रुपेश भावी के पास class है, रुपेश भावी के पास variety है, versatile गिनबाजी करने की ख्षमता है देखिए फिर से एक बार तीजगच का यहाँ पे दाइरा तालियों की गड़गड़ा हट आप सुनाए, आपको सुनाई देती होगी, जबरदस्त के इनबाजी, लाजबाब, शानदार, और स्टैनेशिंग, आच्चरिया कारकी से कहते है तीजगच का दाइरा मौझूद, उसके बावजूद, यहाँ पे मार तीन गेंदे लगातार बिंदी की है, फिर से एक बार रुपेश इस मरतबा उचाल कर खेला है, लौफ किया है, मगर जहां पे खेला, वहां पे फिर लरता है नाथ, और इसके साथ, यह पहला जटका सवरब मौरे के रूप में पहली चार गेंदों में एक बल्ले बास को चलता किया है, रुपेश बावी ने, लगातार चार गेंदे यहाँ पे बिंदी आ चुकी है, क्या यह मेडन ओवर हो सकता है? फिर से एक बार देखिए, यहाँ पे मेडन ओवर करने का एक सुनेरा मौका है, गिनबाज रुपेश बावी के पास, सवरब मौरे आउट होने के बाद, नए बल्ले बास कैप्टन शिरुविक, लास्ट इयर, आप सभी जानते है कि मैन आप दी सीरिज के खिताब से जिने नवाजा गया था, लास्ट इयर गिनबाजी हो या बल्ले बाजी हो, बहुत ही कमाल की थी, उसमें कमाल भी था और जमाल भी था, आज कैप्टन नौक यहाँ पे खेलना होगा, अपने टीम को अगर जितवाना है तो बहुत ही बड़ी बल्ले बाजी करनी होगी, टिकर खेल बल्ले की कोशिश की, गेने बल्ले का उपरी हिस्सा लिया, शॉट फाइनले की दिशाय में, बहुत ही बड़ी आ कैच, और इसी के साथ बैक टु बैक दूसरा बल्ले बाज मैदान से बाहर, शुरूविक, आउट ये मास्टर पांच गेंदे हो चुकी है, रुपेश अपना पूरी तरीके से एक्सपिरियंस जोकते हुए, खमाल की गिनबाजी की है, जादू में गिनबाजी, किसी ने भी ये नहीं बिल्कुल सोचा होगा कि तीस गच का दायरा मौझूद है, उसके बावजूद लगाता पांच गेंदे बिंदी और मेडन ओवर करने के लिए दर्वाजे पर दस तक देते हुए, मेडन ओवर करना हर गिनबाज का खौब होता है, तमना होती है, अर्मान होता है, आर्जू होती है, क्या यहां पर मेडन ओवर हमें देखने को मिलेगा, इसके पहले भी मेडन ओवर चायद इस प्रत्यों किता में हो चुके है तक्रीबन चार वरतबा चार गिन्वाजों ने मेड़न ओवर किया है और इस बीच ये अंतिम गेन भी बिन दिया और इसे के साथ ये मेड़न ओवर जरा जोरदार तलिया होनी चाहिए इस गिन्वास के लिए वा भाई वा कमाल कर दिया आपने डीजे मास्टर आपको मुगा दिता हूँ मैं खुब ये एक बार मेड़न ओवर किया है और तीसरे गिन्वास ते मेड़न ओवर करने वाले साइल मातरे और चौते गिन्वास रहे है रुपेश बाबी मगर रुपेश बाबी ने तीस गच के दाएरे मेड़न ओवर किया है बहुत ही खास ये ओवर क्योंकि अब यहां पे मातर तीन उवर बचे है और एक लंबा सफर यहां से तैय करना है दिल्ली अभी बहुत दूर है क्योंकि चौसर टरन बनाने है मातर अटा का गिंदे शेश है कमाल का यह एटमासफियर बहुत ही जबरदस्त मकाबला हाला कि ऐसा लग रहा था कि यह मैच बहुत ही काटे का होगा मगर अब यहां पे सूरच के ओपर सभी की निगाए होगी नजरे होगी सूरच अगर यहां पे खेल गए तो यह मैच सही माइनों में अच्छा हो सकता है अंतीमक्षणों पर जा सकता है सूरज में वोक्षमता जरूर है सूरज ने इसके बल्ले बाजी की है लेधर क्रिकेट का एक्सपिरियंस और उसी के साथ टेनिस क्रिकेट भी बहुत ही बढ़ी है खेलते हैं ये लिजिए सूरज को जैसे ही स्ट्राइकिंग एंड पर मुखा मिला पहली गेंड को आसमान में पहुंचाया गेंड डीब स्क्वार लेक्सी मारिका के बाहर छेरन अगर छे या साथ चके आते हैं तो ये मैच जीता जा सकता है एक चका तो आ चुका है सिंगल और डबल रन के उपर भी फोकस करना होगा उसे के साथ बड़े स्ट्रोक भी खेलने होंगे हर गेंड के उपर कुछ न कुछ यहां पर आना होगा ये देखिए उनका पोजिशन ला जवाब ता फिर से एक बार लॉक किया है शौट पॉइंट के सर के उपर से गेंडी पॉइंट सी मारिका की बाहर चार रन बर्फ में बदलने में वक्त लगता है धले हुए सूरच को निकलने में वक्त लगता है थोड़ा धीर जरक थोड़ा और जोर लगा किसमत के जंग लगे दर्वाजे को खुलने में वक्त लगता है किसमत तो खुलेगी मगर आपको मेहनत करने ही पड़ेगी ओहो इसमतबा भी हाइंड अविकेट कैश लबकने का प्रयास जरूर करेंगे मगर जाइनाखवाव उसे जज नहीं कर पाए और देखते देखते यहाँ पे एक रन तो मुकामर दूसरे रन के लिए भी दोड़ पड़े और दूसरा रन भी यहाँ पे चुरा लिया हलाकि रन आउट होने का खत्रा साफ बंड़ा रहा था मगर प्रियेश शेल्के की गैधरिंग बहुत ही खराब थी और इसी वज़ा से अब यहाँ पे तकदीर का साथ मिला है यह जरूर कहना होगा सुरज पाडिल बजग गए है जैसे वैसे यहाँ पे दो रन मुकमल कर लिए दो रनों के साथ रनों की संक्या हो चुकी है बारा रन बारा का अकड़ा हमें युरा सिंग की याद ताजा करता है हलाकि उनका जनम दिन बारा तारी को यह आप सभी जानते हैं उसे के साथ बारवे मैने में डिसेंबर में बारा सेक्टर में मगर जो पचास उनों ने बनाये थे आज अंतर रास्टिय अस्तर पर जो एकर वर्ल्ड रिकॉर्ड है वो है बारा गेंदों में पचास रन बनाना वो युरा सिंग की नाम है इन दो रनों के साथ रनों की संक्या हो चुकी है बारा कुल मिला के जीतने के लिए 16 रनों की जरुरत क्या होगा इस मैच का 52 रनों की अब जरुरत है 15 गेंदे बची है 15 गेंदों में 52 रन यानि हर ओवर में तक्रीबन 3.5 यानि साड़े 3 रन चाहिए यानि हर एक गेंद की बाद आपको कम से कम बड़ा स्ट्रोक लगाना ही होगा अगर बड़े स्ट्रोक यहां पे आते हैं तो यह मैच भी जीता जा सकता है क्योंकि इस तरह का मैच जीता हुआ हमने हशिवरा के मैदान पर देखा है हशिवरा के मैदान पर 12 गेंदों में 52 रनों की जरुती निशान तक कड़वे ने विनोद वाटकर और निखील कोड़े ने वो रंच चेस किये थे और निशान तक कड़वे ने इसी सिच्वेशन को हैंडल करते हुए काशिद के मैदान पर 52 रन बनाए थे अब यहां पर अगर आप 52 रन बनाते हो ये तो आपका भी नाम हर मैदान पर इज़त से लिया जाएगा इस बीच परफेक्ट यारकर जड़ में डाल दिया था सही ठीकाने पर और उस गेंद को ढिलिया तो के साथ धकेल दिया था कवर पॉइंट के दिशा में एक रन असने के साथ यहां पर मुकमल कर लिया है अपने साथी बल्लेबाज को खेलने का मौका दिया साथी बल्लेबाज अनिकेद एक गेंद का सामना उन्होंने किया है मगर अब तक उन्होंने खाता नहीं खोला दूसरा ओवर प्रगदी पर चार ओवर का ये मकाबला क्रिकेट को साय सा यहां पे वातावरन दूदिया रोशनी में नहाया हुआ ये मैदान फलर्ड लाइट में खेलना इतना असान नहीं होता स्पेशली बल्लेबाजी करना क्योंकि गेन को साइट करना थोड़ा सा मुश्किल होता है दीन के मुकाबले में मगर यहां पे ये बल्लेबाज सारे बल्लेबाज में कहूंगा तकरीबन प्रोफेशनल है व्यावसाई के तौर पर मैदान पर खेलते वे दिखाई देते हैं जी हां फिर से एक बार बहुत ही बढ़ी आगे ने इस मरतबा बाउंसर किया था गुडलेंस पॉर्वर टपा खाने के बाद अचानक गीन उचली और थोड़ी सी अंदर की तरफ कट होकर सीधा विकेट के पर के हाथों में मिडविकेट के दिशा में वर्जेंटल शॉट केलने की कोशिश थी मगर पूरी तरीके से चग गए इसे कहते है आँखों में धूल जोकना किनवाजों की कला बहुती मुश्किल की कला होती है किनवाजी करना असान नहीं होता इस मरतबा ब्लाइन शॉट जोरदार प्रहार तो किया मगर शॉट कवर के दिशा में एक असान सा क्यायच शुवई भू के हातों में और इसे के सा और एक बल लबाज मैदान से बाहर और में तेरा रन खज किये हैं कुल मिला के दो ओवर की समापती के बाद तेरा रन दो विक्टों के नुकसान पर बारा गेंदे बची हैं और 51 रनों की जरूरत क्या फिर से एक बार यहां पे इतिहास रचा जाएगा हाला कि मैंने जैसे अभी कहा कि दिन के मकाबले में रात में बल्ले बाजी करना मुश्किल होता है मगर नागेश सीद ने जिस तरह से बल्ले बाजी की ऐसा लग रहा था कि वो गेंद उन्हें फुटबॉल की तरह नजर आ रही है क्या कमाल की बल्ले बाजी की थी उन्होंने आपस्रम के जानीब कवर के दिशा में और पॉइंट के ओपर से तीन च्छके उन्होंने लगाये थे और एक चका मिर्वेकेर के ओपर से एक चका लॉंग लेक के दिशा में खमाल की बल्ले बाजी धमाका किया था उन्होंने मगर उसी तरह से अगर यहां पे बल्ले बाजी होगी तो ही यहां पे काम बन सकता है वरना सिंगल और डबल से यहां पे काम नहीं बनेगा इस बीच ने गिन्बाज आये है अपना नीजी पहला और टीम की तरफ से दूसरा ओवर लेके वैबाओ कामड़े है अलीबाग से बिलाउंग करते हैं और इस साल तुफानी फॉर्म में हैं इस साल उन्होंने रॉयल बोरली वंचेतन वहां पे जो एक बड़ा टूर्नामेंट हुआ था वहां पे शांदार गिन्बाजी की थी और अलीबाग टीम वहां पे एक नंबर के हकदार बने थे और वहा दिर्गामेंगेंट छेरन के लिए सुरज के स्ट्रोक में ताकत कम होती है मगर नजाकत और उसे के सासाथ बेजोड और बेमिसाल टाइमिंग देखने को मिलता है परफेक्ट टाइमिंग के साथ खेला हुआ ये स्ट्रोक छे रन दे गया और अब यहां पे जो पांच गेने आने वाली है वो किस तरह से करेंग 19 रन हला की इस स्कोर को चेस करने के लिए इसी तरह से बड़े बड़े स्ट्रोक लगाने ही होंगे जी हाँ इस मतब़ा टपा काने के बाद गेन नीची रही एक्रोस दे लाइन केलने का प्रयास था और सूरज पार्टिल अमपायर से कुछ वारता लाप करते हुए बातचि है यहाँ पर किस तरह से क्राउड ओहो क्राउड अभी भी जगा हुआ है बहुत इच्छो करना है यह क्रिकेट के रसीख है क्रिकेट के जानकार है क्रिकेट के माइबाब प्रक्षक जी हाँ अची गेंदी आफस्टम पर वाइड यॉरकर करने की कोशिश काफिया तक सफल रहे और उस गेंद को डिलिया तो किसे केलना मुनासिब समझाता रन लेंड की कोई भी गुन जाईश नहीं लगातार दो गेंदे बिंदी पहली गेंद पर च्छका लगाने के बाद इसा लग रहा था कि ये एक बड़ा इस ओवर में ज्यादा से ज्यादा बड़े स्ट्रोक आएंगे बड़ा स्कोर आएगा मगर वैभव ने कंब्या किया है जी हाँ इस मतबा डांसिन डाउन दे विकेट उसे अफलिक किया है मगर उंचाई ज्यादा और लंबाई कम झाल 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 कर रहा था माना कि अंधेरा बड़ा घना है मगर दिया लगाना कहा मना है इस मैच को जितवाने के लिए बड़े स्ट्रोक की दरकार और किशोर पाटिल में वोक्ष शम्ता जरूर है वो काबियत जरूर है कि यहां से बड़े स्ट्रोक लगा सकते है हलाकि मैच को करीब करना होगा क्लोस करना होगा अगर आप हर भी जाओगे तब भी कहने वाले कहेंगे दिलों को जीतना बहुत जरूरी होता है जी हाँ इस रन ट्वेंटी वन फलोसफ फो विकेट्स चार विकेट्स के नुकसान पर ओपरी करम के चार बल्ले बाज आउट हो चुके हैं सवरब सुरच शिरू और अनिकेद अब इन दो बल्ले बाजों के ओपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है अपने मजबूत कंदों के ओपर इस जिम्मेदारी को उठाना होगा और यहां से अपने अपको और अपने टीम को बचाने की कोशिश करनी होगी मगर आज गेन बाजी देखिए कमाल की हो रही है सडीक निशाने पर गेन बाजी हो रही है बले बाज से गेन को दूर रखा जा रहा है बड़े स्ट्रोक से यह बहुती बढ़िया गेन बाजी करते हुए काफी प्रभावित किया था और यहां पे भी अनुशासित गेन बाजी इस मरतबा गेन बले का उपरी हिस्सा लिया गेन फलक में और जान हलक में और एक बले बाज किशोर के रूप में मैदान से बाहर जाए झाल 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 तक्रीबन नामुन्कीन ये मैश बले बाजो किसे दूर जा चुका है ऐसा लगरा हुआ बहुत ही मुश्किल में बढ़ चुके है मातर उपशारी क्ता यहां पर बची है ऐसा प्रती तो हुता हुआ क्योंकि छे मातर गेंदे हैं लगातार छे चक्के भी आते हैं तब भी यहां पर काम नहीं बनेगा अब मातर गेंद्बास की गलती होके ओपर ध्यान देना होगा अगर गेंद्बास गलती करते है वाइड गेंदे या नोबॉल करते है नोबॉल के रूप में आतिरिक तरना आते है तो ही यहां पर काम बनेगा हलाकि अब यहाँ पर सिर्प और सिर्प शमतकार के उपर निर्बर रहना होगा देखिए दीरे दीरे क्रिकेट के दीवा ने भी मैदान से बाहर जा चुके है क्योंकि तक्रीबन चार बच चुके है अन्तीम उवर लेके आया है आजाई प्रियेश स्चेर के जी हाँ उसे हुक करने की कोशिश की डीप बैकवर्ड स्कुएर लेक में फिल्लर तैनाथ और रन लेने का यहाँ पर बिल्कुल प्रयास नहीं स्ट्राइकिंग इन पर जो बल्ले बाज है सोरब पांच गेंदे बची है और पांच गेंदों में 43 रनों की जरूरत बहुत ही बढ़िया यह टोर्नामेंट यहाँ पे और्गनाइज किया है जी हाँ इसमतबा सौप्ट डिसमेसल हम देख सकते है बैक टू दबॉलर केला सौरब ने और प्रेश शेड़के के खाते में और एक विगेट जो भी आउप्चारिकता यहाँ पे बची है उससे कंप्लीट करने के लिए मैदान में नमदार होते हुए सागर मात्रे का साथ निभाने के लिए रुशिक इश प्रियेश ने भी यहाँ पे अपने विक्टो का खाता खुला है मगर इसके पहले जो गिन्बाज है उन्होंने बहुती बढ़िया किन्बाजी की और इसी वज़ा से यह मैच उनके पाले में पूरी तरीके से जुक चुका है देखिए फिर से एक बार यहाँ पे और एक बल्ले बाज मैदान से बाहर जाएंगे पूरी तरीके से जुक चकी है कंदे उनके जुक चुके है क्योंकि तीन गेंदे और 43 रनों की जरूरत है जी हाँ इसमें तबा हवा में गेंद जरूरत ही मगर वाइडी शिल लंग ओफ के दिशाब में फिल्डर तैनात थे डीप में और इसी वज़ा से एक रन यहाँ पे दोनों भी बल्ले बाजों को मिलेगा अब दो गेंदे बची है और 42 रनों की जरूरत सामने एक बड़ी स्क्रीन है उसे के साथ हमारे बगल में भी एक बड़ी स्क्रीन और उसी के साथ साथ हम देख सकते है सनमा नानिय वैस्पीट वहाँ पे भी एक बड़ी स्क्रीन यहाँ पे है जी हाँ जोरदार हवा में गेंद फिर से एक बार खड़ी हो चुकी है फिल्डर उसके नीचे और इसी के साथी सोबर में प्रियेश को तीसरा विगेट बहुत ही बड़े मारजिन से ये मैच गवाया है बल्ले बाजी करने ओले टीम ने राइगर्ड डाइनमो इस पे पिधारी हलाकि ये लास्ट येर की वीनर रही मगर इस साल देखिए बहुत ही खराब प्रदर्शन अंतीम गेंद के ओपर चुका यहां पर जरूर आता हुआ मगर ये मैच जीता है बोसले वारियर्स तेरोलड़ टीम ने बहुत बहुत अभी नंदन बहुत बहुत मुबारक आने वाले सारे मैचों के लिए धेर सारी शुब कामना है झाले सारी शुब कामना है